ये बात तो आप सब जानते ही हैं कि शेहनाज अब दुबारा से वापिस आ चुकी है सिधार्थ शुकला के पास शेहनाज के दुबारा से सिधार्थ के पास वापिस आने पर ओडियन्स के दिमाग में कई सवाल उठ रहे हैं जैसे घर से निकलने के बाद क्या शेहनाज और सिधार्थ की होगी शादी क्या ये दोनों सच में करते हैं एक दूसरे से प्यार आईए हम आपको बताते हैं क्या सच में इन दोनों की नस्दी क्या बढ़ रही है इस बात के तीन सबूत आपको दिखाते है शेहनास जिस तरह हमेशा सिधार्थ का साथ देती नजर आती है एक दोस्त से जादा शेहनास सिधार्थ का सपोर्ट करती नजर आती है उससे ये साफ जाहिर है कि शेहनास के दिल में सिधार्थ के लिए बस अब दोस्ती ही नहीं बलकि प्यार वाली एट्रेक्शन और भी ज़ादा बढ़ रही है सबसे पहला ये कि आपको ये तो याद ही होगा कि कितनी बुरी तरह सिधार्थ और आसिम की लड़ाई हुई थी तो शेहनास ने सिधार्थ का सपोर्ट लेते हुए आसिम को खरी खोटी सुना दी शेहनास ने तो यहाँ तक आसिम को कह दिया था कि शेहनास सिधार्थ का सारा काम भी कर देंगी दूसरा सबूत शेहनास ने जब सिधार्थ की सभी घरवालों के आगे बेज़ती की थी और सिधार्थ शेहनास से काफी ज़ादा गुसा हो गए थे तो देखा था न आप सबने कि किस तरह शहनास सिधार्थ को मनाने के लिए सिधार्थ के बेड़ पर किस करने पहुँच गई थी तीसरा सबूत ये था कि जब सिधार्थ को लगा कि अब सिधार्थ और सिधार्थ के बीच में जादा दूरी आ रही है तो सिधार्त ने भी शहनास को बेड़ पर खीच लिया था उसके बाद सिधार्त ने शहनास को हग किया और सना सिधार्त की बाहों में अपना सर रख कर लेट गई थी तो अब इन सब बातों से ये साफ जाहिर है कि अब इन दोनों की बीच में सिर्फ दोस्ती ही नहीं बलकि अब इन दोनों का रिलेशन आगे बढ़ चुका है ऐसी ही बिग बॉस के पहले सीजन्स में सदस्य थे जो बिग बॉस में मिले और बाहर जाकर इन सबने शादी कर ली थी ऐसी ही अब इस सीजन में सिधार्थ और शेहनाज लवबर्ड्स बन चुके है शेहनाज सिधार्थ का ऐसा सपोर्ट बन चुकी है जो उनका गुसा भी शांत करवा देती है इन दोनों के फैंस तो इन दोनों की सोशल मीडिया पर शादी के बाद का फ्यूचर भी देखने लगे है अब देखना ये है कि शेहनाज और सिधार्थ के बीच का रिष्टा गर से बाहर भी ऐसा ही रहेगा अगर ऐसे ही रहता है तो ये दोनों अपने रिष्टे को क्या नाम देंगे इन सब सवालों के जवाब सबसे पहले पाने के लिए हमारे चानल अरपन नियूस को करें सबस्क्राइब और येस डांट फॉर्गेट टू प्रेस बला आइकन ताकि हमारे चानल पर आई कोई भी इन्फॉर्मेशन आप बिल्कुल भी मिसना गर पाएं